नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NMF News, मैं हूं आपके साथ Chetan Pathak. आपके बीच खबर लेकर आए हैं उत्तर कोरिया से, जहां उत्तर कोरिया के तानाशाह कहे जाने वाले Kim Jong Un को लेकर एक खबर है। दरअसल Kim Jong Un की बहन ने अब अपने पड़ोसी South Korea को कड़ी चेतावनी दे दी है। धमकी भरे लहजे में कहा है कि अगर आपका ड्रोन हमारे क्षेत्र में आता है तो आपको इसका अंजाम जरूर भुगतना होगा। ये हुआ क्यों है ये बताते हैं। दरअसल Kim Jong Un की जो बहन है उन्होंने खुली चेतावनी देते हुए South Korea को यह कहा है कि उत्तर कोरिया में ऊपर उड़ते हुए अगर आपका जो ड्रोन है वो पाया जाता है तो इसका अंजाम भयानक होगा। उत्तर कोरिया ने यह बयान तब दिया जब दक्षिण कोरियाई ड्रोन राजधानी प्योंगयांग के आसपास देखे गए थे। इससे पहले भी इस तरह की घटना हुई थी, लेकिन जो South Korea है वो इस बात को नकारता हुआ नजर आया है और उन्होंने इस बात की पुष्टि नहीं की है। Kim Jong Un की जो बहन है किम यो जोंग ने अब ये चेतावनी दी है। इससे पहले भी वो इस कड़क लहजे में बोलती हुई नजर आई हैं और जिस तरीके से हम खबरें पढ़ते आए हैं, खबरें जानते आए हैं कि Kim Jong Un जो है वो एक महाशक्ति बनना चाहते हैं अपने देश को, लेकिन जिस तरीके से तानाशाह से वो अपना देश चलाता है, अमेरिका को वो धमकी देता आता है और अमेरिका को पिछले दिनों उसने धमकी दी थी कि मेरे टेबल के पास, मेरे टेबल के नीचे ही परमाणु का बटन लगा हुआ है। और जिस तरीके से आ, ये खुलेआम धमकी देना और चाहे वो रूस से दोस्ती बढ़ाना हो या फिर कई और ऐसे देशों से दोस्ती बढ़ाना हो जो अमेरिका के खिलाफ हमेशा से रहे हैं, ये दर्शाता है कि अमेरिका को वो किस तरीके से देखता है। साथ ही सिर्फ South Korea से नहीं, दक्षिण कोरिया से नहीं, जापान से भी उसकी तलखी जो है खूब नजर आती है। पिछले दिनों Kim Jong Un की जो बहन है उसने जापान को भी इस तरीके की चेतावनी कहीं ना कहीं दी थी और तब भी जो तनाव है उस क्षेत्र में हालांकि बना ही रहता है। Kim Jong Un के बारे में आप जानते हैं, कट्टर तानाशाह और अपने ही लोगों पर जुल्म ढाने वाला एक ऐसा नेता जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में होती है, एक अलग नजरिए से उसे देखा जाता है और जिस तरीके से इसकी छवि है वो इसे एक अलग बनाती है। हालांकि दक्षिण Korea joint chiefs of staff ने उत्तर कोरिया के आरोपों पर इस बार तुरंत जो है प्रतिक्रिया जरूर दी है और उनका कहना है कि वो इन आरोपों की पुष्टि नहीं करते, जिस तरीके से हमने आपको बताया। हालांकि पूरे मामले पर उत्तर कोरिया ने यह कहा कि ड्रोन और गुब्बारे दक्षिण कोरिया से ही भेजे गए थे, जो कि एक जिस तरीके से प्रचार सामग्री थी, यानी कि अपने किसी चीज का प्रचार करने के लिए उत्तर कोरिया का इस्तेमाल किया गया, उत्तर कोरिया को लोगों तक यह पहुंचाया जा रहा था। और आपको बता दें कि उत्तर कोरिया में दक्षिण कोरियाई फिल्में देखना या फिर सीरीज देखना पूरी तरीके से बैन है और अगर कोई ये सब करता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होती है, मौत के घाट उसे सीधा उतारा जाता है। पिछले दिनों खबर सामने आई थी कि कई बच्चों को Kim Jong Un ने अपने एक आदेश पर मौत के घाट उतरवा दिया था क्योंकि वो दक्षिण कोरियाई सीरीज जो है देखते हुए पाए गए थे। उनके पास वो सामग्री मिली थी जो दक्षिण कोरियाई सीरीज की थी, मूवीज उनके पास मिली थी और उसके बाद सख्त कार्रवाई करते हुए उन बच्चों को मौत के घाट उतार दिया था। अब इतनी नफरत ये दक्षिण कोरिया से करता है, जापान से करता है, कई और देशों से करता है और जिस तरीके की खबरें उत्तर कोरिया से निकलकर सामने आती हैं वो बेहद डरा देने वाली, बेहद सहमा देने वाली होती हैं। लेकिन जो उसकी बहन है वो भी अब उसी की जुबान जो है वो कहीं ना कहीं बोलने लगी है और Kim Jong Un की जो बहन है अब दक्षिण कोरिया को उसने बहुत बुरी चेतावनी अब दे दी है। देखने वाली बात होगी कि आगे किस तरीके की प्रतिक्रियाएं दक्षिण कोरिया से सामने आती हैं या फिर उत्तर कोरिया से सामने आती हैं, या आगे इस क्षेत्र में भी क्या तनाव हमें देखने को मिलता है। आप क्या कहना चाहते हैं इस खबर पर? कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं और देखते रहें NMF news.